हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में अपन देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन यूजिंग पॉपुलेशन, ठीक है, यानी कि Maxwell Boltzmann distribution law, Maxwell का डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि वितरण नियम। इसके अंदर अपन देखेंगे मेनली तीव्रता किस पर डिपेंड करती है। तीव्रता ये समानुपाती होती है N J upon N naught के, यानी कि exponential E minus E J upon K T. अब देखिए यहाँ पर ई जे है यहाँ पर स्पेक्ट्रल लाइंस का ऊर्जा अंतराल, टी है यहाँ पर टेम्परेचर केल्विन में, और के है यहाँ पर कांस्टेंट जिसकी वैल्यू होती है one point three eight into ten to power minus twenty three joule per kelvin. और E J upon E naught, E sorry N J upon N naught ये है आपके अणुओं की संख्या जो कि तीव्रता अपन को बताते हैं। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर, अगर अपन ई जे की वैल्यू रखेंगे तो ई जे की वैल्यू अपन ने लास्ट कुछ वीडियोस में अपन ने देखा है, जिसके अंदर क्या होती है, एनर्जी लेवल्स होते हैं, ये रोटेशनल एनर्जी लेवल्स होते हैं, जिसकी वैल्यू क्या होती है B H C J J plus one, ठीक है। तो अगर इस फॉर्मूले में अपन रखते हैं तो N J upon N naught की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्सपोनेंशियल, और इसकी पावर क्या होगी B H C J J plus one upon K T. तो इसके अकॉर्डिंग तीव्रता जो है आपके पॉपुलेशन के समानुपाती होती है, यानी कि इंटेंसिटी जो है वो पॉपुलेशन के समानुपाती होगी। जिस अनुपात में पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी उसके अनुसार ही तीव्रता बढ़ती जाएगी। मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था। देखिए कि ये इंटेंसिटी किस पर निर्भर करती है, फर्स्ट ही इसमें आ, कारक है वो है आपके ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटी, ठीक है। सेकंड है पॉपुलेशन ऑफ स्टेट। तो पॉपुलेशन की बात इसके अंदर बताई गई है, जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होगी उतनी ही ज़्यादा क्या होगी इसकी तीव्रता होगी, ठीक है। तो जे मैक्स अगर अपन इसमें देखें तो एक फॉर्मूला होता है J max is equal to K T upon two H C B का whole root minus one by two, जिसके अकॉर्डिंग कि ये आपके आगे का ग्राफ दिया गया है, जो कि ग्राफ खींचा गया है N J upon N naught में, और नीचे दिया गया है जे जो कि होता है आपके रोटेशनल क्वांटम नंबर, ठीक है। तो इस तरीके का एक पैराबोला के रूप में इसका ग्राफ आता है। तो ये है Maxwell Boltzmann distribution law. Next आता है आपके बॉन्ड लेंथ। बॉन्ड लेंथ जो है वो किस तरीके से अफेक्ट करती है एनर्जी, रोटेशनल एनर्जी लेवल को या फिर रोटेशनल स्पेक्ट्रा को। तो बॉन्ड लेंथ जो है अपन ने इसमें देखा था Rigid Rotator, Rigid Rotator में moment of inertia I, I की वैल्यू अपन ने निकाली थी I equal to mu R square. देखिए लास्ट क्लासेस में मैंने आपको बताया था, ये रहा आपके Rigid Rotator, ठीक है। इसके लिए अपन ने क्या निकाला था, लास्ट में फॉर्मूला आया था I is equal, नीचे नीचे देखिए I is equal to mu R square. Mu है यहाँ पर रिड्यूस्ड मास यानी कि सम्मानित द्रव्यमान, ठीक है।
हम्म, तो बॉन्ड लेंथ के, बॉन्ड लेंथ अगर अपन को दिखाना है कि बॉन्ड लेंथ किस तरीके से प्रभावित करती है आपके रोटेशनल स्पेक्ट्रा को, तो इसके लिए अपन ने देखा I equal to mu R square है। आर जो है आपके बॉन्ड लेंथ है, ठीक है, दोनों अणुओं के, दोनों परमाणुओं के बीच की बॉन्ड लेंथ है I equal to mu R square. तो आई की वैल्यू अपन ने वहाँ पर निकाली थी H upon eight pi square B C. B की वैल्यू होती है जो आपके रोटेशनल कांस्टेंट है, बी की वैल्यू क्या होती है H upon eight pi square I C. तो आई और बी की जो है अपन ने यहाँ पर जगह चेंज की है। तो आर is equal to क्या हो गया, आई अपॉन म्यू का रूट ओवर, और म्यू यहाँ पर है रिड्यूस्ड मास जो कि होता है M one M two upon M one plus M two. फिर नेक्स्ट है आइसोटॉपिक इफेक्ट, ठीक है, जो कि क्या होता है म्यू में परिवर्तन से होता है आइसोटॉपिक इफेक्ट, यानी कि अगर अपन आ, किसी मॉलिक्यूल में किसी मॉलिक्यूल के परमाणु को उसके आइसोटॉप यानी कि समस्थानिक से अगर अपन चेंज कर देते हैं तो उस पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो इसके अंदर क्या होता है, उसकी जो होती है बी की वैल्यू जो है घट जाती है। जैसे कि देखिए कि कार्बन मोनोऑक्साइड का जो आपके आ, कार्बन मोनोऑक्साइड का अणु है जिसमें कि कार्बन 12 और ऑक्सीजन 16 के जो है वो परमाणु लिए गए हैं, लेकिन अगर अपन इसे कार्बन 13 के समस्थानिक से चेंज कर देते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड में जो कार्बन है वो एक बार तो अपन ने लिया है 12 वाला और एक बार अपन ले रहे हैं 13 वाला, अगर अपन चेंज कर देते हैं तो क्या फ़र्क पड़ता है, इसके बी की वैल्यू जो है वो यानी रोटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू जो है वो कम हो जाती है। इसे बोलते हैं अपन आइसोटॉपिक इफेक्ट। अब ये अपन एक एग्जांपल से देखते हैं, जैसे कि एग्जांपल है एच सी एल का, अगर अपन एग्जांपल देख रहे हैं इसके लिए घूर्णन स्पेक्ट्रम में जो है अपने रोटेशनल स्पेक्ट्रम में है 20 सेंटीमीटर इनवर्स की दूरी है, ठीक है। तो इसके लिए अपन को आर की वैल्यू निकालनी है। तो आर की वैल्यू अपन ने ऊपर ऊपर देखा था बॉन्ड लेंथ के अंदर, तो आर के लिए फॉर्मूला क्या है, आई अपॉन म्यू, ठीक है, म्यू का रूट ओवर। तो आई इसके लिए और इसके लिए बी क्या होगा, B equal to H upon eight pi square I C. तो इसके लिए अपन निकालेंगे तो जो ये ट्वेंटी सेंटीमीटर इनवर्स दे रखा है ये अपन को एनर्जी दे रखी है। सेंटीमीटर इनवर्स में हमेशा एनर्जी होती है, आगे चाहे इसमें समान दूरी लिखी हुई है लेकिन ये दूरी नहीं है, सेंटीमीटर इनवर्स है तो ये एनर्जी ही होगी। तो एनर्जी है अपने पास टू बी, इससे अपन क्या निकाल लेंगे, आर की वैल्यू अपन इससे निकाल लेते हैं। फिर नेक्स्ट आता है नॉन रिजिड Rotator. अब नॉन रिजिड Rotator देख लीजिए फटाफट, इसमें क्या होता है, ये दृढ़ ना होकर प्रत्यास्थ होता है, यानी कि ये इलास्टिक होता है, दृढ़ ना होकर ये प्रत्यास्थ होता है। जैसे कि रिजिड Rotator तो क्या था, उसका एक गुरुत्वीय केंद्र था बीच में और दोनों तरफ दो एटम्स थे, तो और उसकी आर की वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होती है। लेकिन ये क्या है, नॉन रिजिड Rotator. जैसे कि मान लीजिए, जैसे कि अपन ने एक धागा लिया है, ठीक है, और उससे अपन ने एक बॉल बांधी है और फिर अगर अपन उसको घुमाते हैं तो क्या होगा, धागा तो जितनी लंबाई का है उतना ही लंबा रहेगा, बॉल जो है जितनी दूरी तक घूमेगी उतनी ही दूरी तक घूमेगी। लेकिन अगर अपन, चलिए ऐसे मान लीजिए दो बॉल ली है अपन ने और उसको धागे से बांध दिया है, एक धागे से बांध दिया है दोनों बॉल को, एक बॉल अपने हाथ में है और दूसरी बॉल को अपन उस धागे के सापेक्ष अपन घुमा रहे, एक बॉल अपन ने पकड़ रखी है और उसे घुमा रहे हैं, ठीक है। दूसरी बॉल क्या हो रही है, जितना धागा है उतनी लंबी दूरी पर दूसरी बॉल घूम रही है। तो ये तो होता है अपना रिजिड Rotator. और नॉन रिजिड Rotator क्या होता है, अपन ने दो बॉल ली है और दोनों को अपन ने क्या कर दिया है, अपन ने दोनों को स्प्रिंग से जोड़ दिया है। अब दोनों को स्प्रिंग से जोड़ने पर क्या होगा, एक बॉल अपने हाथ में है, दूसरी बॉल को अपन घुमा रहे हैं, तो पहले स्प्रिंग क्या होगा, वो स्ट्रेच होगा, ठीक है, यानी कि वो प्रत्यास्थ नहीं होता है, वो वैसा का वैसा नहीं रहता है, वो इलास्टिक होता है, प्रत्यास्थ होता है। तो क्या होगा, दृढ़ न होकर वो प्रत्यास्थ होता है। तो स्प्रिंग से क्या होगा, बॉल पहले कम दूरी पर घूमेगी और धीरे धीरे स्प्रिंग स्ट्रेच होता जाएगा और वो बॉल जो है वो ज़्यादा दूरी जो है वो कवर कर पाएगी। तो ये अंतर होता, ये होता है अपना नॉन रिजिड Rotator. तो ये अंतर होता है दोनों में, रिजिड Rotator और नॉन रिजिड Rotator में। आया आप लोगों को समझ में, दो बॉल ली अपन ने, एक, एक बार उसको धागे से बांधा है तो उनके बीच की दूरी हमेशा बराबर रहेगी, और एक बार अपन ने उसे स्प्रिंग से बांधा है जिससे कि क्या होगी, उसकी दूरी घटती बढ़ती रह सकती है, ठीक है। तो ये अपन देखते हैं नॉन रिजिड Rotator के अंदर बॉन्ड लेंथ जो है वो परिवर्तनीय होती है, जिसमें आर और बी के मान किस तरीके से निकालते हैं फटाफट इसमें देख लीजिए। ई जे की वैल्यू होती है, उसमें क्या होती है, एच स्क्वायर खाली फर्स्ट वाला पद होता है ई जे के अंदर, H square upon eight pi square I J J plus one. लेकिन ये नॉन रिजिड Rotator है इसलिए इसमें माइनस वाला एक पद और आता है जिसकी वैल्यू होती है minus H square upon thirty two pi square I square R square K. फिर आगे आता है J square J plus one का होल स्क्वायर जूल के अंदर निकाला गया है। यही अगर अपन सेंटीमीटर इनवर्स के अंदर निकालते हैं तो अपन H square upon eight pi square I को अपन रिप्लेस कर सकते हैं बी से, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी B J J plus one, जो कि अपने किसमें होती है, रिजिड Rotator में होती है। माइनस इस पूरे कांस्टेंट को लिख दिया गया है डी से, जो कि क्या होगा, H square upon thirty two pi square I square R square K ठीक है के यहाँ पर फोर्स कांस्टेंट है और क्या हो जाएगी? सेंटीमीटर इनवर्स में डी आएगा, जिसको कि सेंट्रीफ्यूगल डिस्ट्रीब्यूशन कांस्टेंट कहते हैं, या कि, यानी कि अपकेंद्रीय विरूपण स्थिरांक, यानी कि जैसे जैसे वो स्ट्रेच होता जाएगा, आपकी जो स्प्रिंग है वैसे वैसे उसमें विरूपण आता जाएगा, यानी कि पहले वाली उसके स्ट्रक्चर से वो स्ट्रक्चर चेंज होती जाएगी, इसलिए इसको बोलते हैं विरूपण स्थिरांक। तो इसके अंदर डी की वैल्यू क्या आती है? सिक्सटीन आप इस फॉर्मूले को अगर अपन जैसे के की वैल्यू रखते हैं फोर्स कांस्टेंट की तो वो आती है I four pi square mu minus square C square mu. इसकी वैल्यू अगर अपन रखते हैं तो डी की वैल्यू यानी कि सेंट्रीफ्यूगल डिस्ट डिस्ट सॉरी डिस्ट्रीब्यूशन कांस्टेंट नहीं है डिस्टॉर्ट डिस्टॉर्शन कांस्टेंट है, विरूपण स्थिरांक है। तो सेंट्रीफ्यूगल डिस्टॉर्शन कांस्टेंट की वैल्यू आती है sixteen B square pi square mu C square upon K और इसको सॉल्व करते हैं तो अपने पास आता है फोर बी की क्यूब अपॉन ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। तो इसके लिए सिलेक्शन रूल होता है delta G equal to plus minus one, वही जो अपने Rigid Rotator के लिए था। और इसमें जो है आपके वैल्यू आती है फ्रीक्वेंसी की two B J plus one, जो कि रिजिड रोटेटर में थी, क्योंकि ये नॉन रिजिड रोटेटर है इसलिए इसमें एक माइनस वाला पद भी आएगा, जैसे कि एनर्जी के अंदर आया था, तो इसमें भी आएगा minus four D J plus one की होल क्यूब सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है। तो ये था अपना rigid rotator, non rigid rotator, bond length और मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन लॉ। तो ये अपनी फिजिकल केमिस्ट्री की सेकंड यूनिट ख़त्म होती है B.Sc फाइनल ईयर की, जो कि थी स्पेक्ट्रोस्कोपी। Thank you.